Good morning, friends, welcome to my channel आज मेंने अपी भाग्यां के बारे में हैं मैंने भाग्यां के बारे में बहुत दो फीडियो बता चुकी हूँ तो भाग्यां के एट कोल के क्या है पो नहीं बताऊँगी आज मैं पर अप्पार्ण भाग्यां के बारे में बताऊँगी बहुत सारे लोगों का भाग्यां के टोटल सिंगल डीज़ भाग्यां के एट आता है लेकिन डीफिरेंट डीफिरेंट मोड होता है लाइफ उनका थोड़ा different होगा, 44 का different होगा, 35 का different होगा, 26 का different होगा तो यह से में सब का थोड़ो थोड़ा different होता है, आज उसके बारे में discussion करेंगे And another thing, उसको क्यों कहा जाता है ये powerful number? या क्या ध्वन, दोलत, सो रद, ये देता है, नहीं आप अगर लोसुग्रूड में दखेंगे मैं एक वीडियो में बताए थी यह सब opposite number है 6, 8, 1, 6 यह बालंस कर रहा है एक दिनों के तिन 6 का opposite 8 है 852 उसको 258 सभी लोग बोलते हैं लेकिन वो 258 नहीं है 852 है वो तो 8 and 2 opposite number है and another 8 4, 3, 8 इसमें भी 4 and 8 opposite number है तो लोग क्यों 4 के साथ 8 को attach करते हैं यह दोनों peculiar number खा जाता है फिर भी 8 को क्यों powerful number खा जाता है अगर मैं ऐसे धन, दोलत, सोरत की बाते करो तो 6 का fully opposite 8 है वहाँ पे आपको धन देगा, यहाँ पे कमी देगा, हर चीज में कमी देगा वहाँ पे आपको सोहरत देगा, यहाँ पे आपको नफरत देगा, 8 पर आप वहाँ पे कुछ बुरा काम करें नहीं करें आपको सब कुछ मिलेगा बावाई मिलेगा, यहाँ पे अफमान मिलेगा, वहाँ पे मान मिलेगा तो यहाँ पे अफमान मिलेगा तो फोर के साथ इसका क्या है दोलों क्यों सेम कहते हैं लोग क्यूंकि ये delay देता है challenging life देता है struggle देता है लेकिन फोर losograde बे wealth को दिखाता है ये क्या दिखाता है great asset को दिखाता है फिर भी, आपको क्या खाली पे ग्रेट एसट मिल जाएगा? नहीं अगर 50% लोगो failure हो रहे हैं 50% success हो रहे हैं या 40-60 ratio रहे था है 60% लोग failure हो रहे हैं भाग्या केईट को लेके क्योंकि परिशानी पे है उनको मालूम नहीं चलता है कि भाग्या के इट क्या है सारे लोग जैसे धन के पीछे जाते हैं ये लोग वैसा पीछे जाते हैं लेकिन इनका तो कर्म जैसा करोगे मिलेगा वैसा ही फल भाग्या के इट इसे होता है तो आपको भाग्याक 8 हम जैसे कहे देते हैं जिसका भाग्याकर 8 होगा उसको पता चल लेगा क्या होता है कभी-कभी उनको कमी रहता है जिंदगी भर, लाइट में कमी रहेगा वो दन्बी जितना भी कमा happy guess फिर भी उनके मन में एक जगा कोई कुछ ना कुछ रहेगा कि हाँ यह होता तो अच्छा होता तो इसे कमी रहता है लव अगर करेंगे तो लव में भी कमी इनका तो मेरे चे कंपटिबिलिटी इतना अच्छा नहीं रहता marriage life इतना अच्छा नहीं रहता, फिर भी यह सोच थे हैं कि उनका life partner अच्छा हो, कभी-कभी क्या करते हैं, religious से बाहर जाके साधी करते हैं, काश्च से बाहर जाके साधी करते हैं, यानि कि पिता माता समा से भी कभी उल्टा सी रखर के साधी करते हैं फिर भी यह अगर सोच रहें कि उनका marriage life अच्छा होगा, यह पूरा गलत फेमी है, क्योंकि यह अगर पिता माता, यह अगर कुछ सोच समझ के साधी करें तो अच्छा है, नंबर का साथ उनका compatibility ले के साधी करें तो अच्छा है, अगर यह दिल से love marriage करेंगे, तो उनके लिए यह अच्छा नहीं है, यह भागया कि मैं पीता पाता हो, तो बच्चों को समझाना कि नहीं, love marriage करें तो आपका अच्छा हो नहीं हो सकता, तो यह रहा love, तो मैं कहना चाहते हूं कि आपको हर चीज में कमी रहेगी, कभी-कभी एक से प्यार करेंगे, और वो प्यार नहीं मि love नहीं लिखाए, तो एक को छोड़के क्या दूसरे के पीछे भागे, तो क्या आपको love में success हो जाएगे, नहीं होगा, अगर किसी के life में लिखा होगा कि तुझे धन मिलेगा, तो जैसे भी तु बेटा होगा भी धनाएगा, अगर किसी के life में लिखा होगा कि आपको love मिल तो आपको वही एक से ही लफ मिलेगा, जिसको आप प्यार करते हैं या साधी कर रहे हैं, अगर नहीं लिखा है आप इसको छोड़के उसको जय तो भी नहीं मिलेगा, तो पावरफुल नुमबर इसको क्यों कहा गया है, क्योंकि यह इतना लाइट में स्ट्रगल करते हैं, धन आपके मामले में हें हो, मानाप मान के केस में हो या सहरत नफरत के केस में हो, जैनरल इनके पीता के साथ नहीं करता, क्योंकि सटर्ड औड सन रवी औंड सूरय औड सोरिय, सूर्य औड सनी यह दोनों नहीं अपस में चमतें पिता पोत्र हैं फिर भी उनका एक कर्म से कर्म से ही वो सोचता है कि सनिश सोचता है कि कर्म से ज़्यादा और कुछ बढ़ा नहीं है इसलिए न्याय के मैमले में उनसे ज़्यादा कोई न्याय नहीं है यह न्याय अच्छा देते हैं किसी को भी नहीं अपना नहीं पराया नहीं सब के लिए न्याय पर समाने लेकिन फोर और एट के साथ क्या डिफरेट है एट मरसी के साथ देखे ये कोकोनट के जैसे होते हैं आप सोची हमारे पूरा नहीं में लिखा गया है कि अच्छे लोग ना कोकोनट के जैसे होते हैं बाहर बहुत सक्त दिखाते हैं लेकिन अंदर पूरा नरब रहते हैं लेकिन बेर के जैसे होते हैं खल लोग यानि कि बुरे लोग बेर के जैसे होते हैं वो कैसे होते हैं बाहर अच्छे नरम सप्ट के जैसे होते हैं लेकिन अंदर किसी के लिए बद्वा किसी के लिए खराब भाबना किसी के लिए इसा ही रखते हैं तो यह थोड़ा डिफरेंट होता है फोड़ा निलिट पे तो बहुत बात चोड़ देजी तो अभी हम कबार नमबर के तो most powerful number क्यों कहा गया है यह जिन्दकी में ऐसे ऐसे struggle के साथ बढ़ते हैं तो जो लोग इसको accept किये इसे लिए वो powerful बन जाते हैं जो नहीं accept किये वो level होके रहे जाते हैं कहां पे भी कुछ भी नहीं कर पाते हैं और फिर frustration आता है वो कितना अच्छा हो गया वो कितना उसको कितना हाती गोड़ा मिल गया कार करके रहा है कार किया बंगलो किया इतना धन सब बदा है वो इसे में क्या होगा आपके अंदर एक inferiority आ जाएगी तो इसके बाद आप क्या करेंगे खराब रास्ता चूज करने लगेंगे रवरी करेंगे क्या कुछ भी crime करेंगे ऐसे में तब क्या आपको लगता है कि आपका अच्छा हो जाएगा एड के लिए मैं particular कह देती हूं वो न्याय के देपना ही आप अगर अच्छे direction पे जाएगे तो आपको से 15 year नहीं तो 20 year नहीं तो आपको कभी न कभी वो अच्छा position पे लाके खड़ा करेंगे जहां पे आपको कुछ भी कमी नहीं होगी यह आपको जिंदगी पे नहीं लगेगा कि नहीं आपने कुछ नहीं कर पाए लेकिन आप क्या खराप रास्ता पे जाएगे तो आप डिक्रीज हो जाएगे और एक भग्यां के पारे में कहें दूँ कि यह खुद अपने आपका नमबर नहीं है यानि कि आप अगर खुद बढ़ने के लिए ट्राय करें यह नमबर आपके नहीं आप यह सोचना में कि कुछ ऐसा बीजनेस करूंगा कि करूंगी जो सबके लिए फाइदा होगा मैं सबके साथ उपर ग्रो करूंगा इसा नमबर फटीक्स का भी राजनेत का है आपको इतना एक अच्छा पोस्ट दे सकता है कि आप सबके लिए भला कर सकेंगे यह न्याय का है तो इसे में है मैं अभी आपको पीम कहे रहे है कि आतुम नेद्वरसिल बनू ऐसा बनू लेकिन मेरे के पिछले वीडियों में भी कहे चुकी हूँ जब बीजनेस होगा या कमेंट जोग होगा उसी में कही थी कि पहले ना सब छोटा-छोटा खुद्र सेल्फ था छोटा-छोटा कुटीर सेल्फ था तभी लोग हर कोई छोटा-छोटा सेल्फ लेके बढ़ता था बोही इंडस्ट्री रेलिस्ट बीजनेस में किया कि है इस सब भी का लेके एक खुद बन के बहुत ऊपर चले गए बहुत अमेर बन अभी बोही लोग को कहा जाता है कि अभी छोटा-छोटा करो बो कहले का ही है मैं यह पहले भी कहे चुकी हूँ इसके बारे में तो भाग् कोण भागें आता है इस दो सिंगल है वो पूरा-पूरा उसको अच्छा फल मिलेगा अब यह थे 17 के तरफ 17 क्या है 1 & 7 से बनागुआ नंबर है वान रूलिंग करता है राचा के जैसा न्याय के साथ 7 आता है spiritual के तो जिन लोगों का भी मुलंग 17 आता है वो अपने कर्म से अपना नाम को रोसन कर देते हैं immortality यानि के उनका नाम मरने के बाद भी अमर होके ले जाता है 17 हमारे नरंद्र बोदीजी है तो लेकिन अगर भाग्यां 17 किसका आया तो वो इससा कर्म उनका भाग्या में इससा कर्म लिखेगा कि वो अप्टर देथ भी वो लोग अमर होके रहेगे लेकिन उनको इससा कर्म करना पड़ेगा क्योंकि उनका भाग्या कहे रहा है कि 187 से बना हुआ है तो 171 के बहुत ही बहुत ही spiritual नंबर है उसको अगर देखा जाए तो 178 तीनों के तिन दमदार नंबर है particular spiritual case के लिए 8 आपको लगता है कि कोई कहते हैं कि 357 सबी लो देगा वो knowledge के साथ spirituality को बढ़ा देगा knowledge के base के साथ मैं कभी next video में बताऊंगी कि भक्त के से होते हैं कितने types का होते हैं कि जैसे आपके साथ यह number के साथ रहता है कि भक्त के कितने types के होते हैं वो number के साथ मैं आपको वीडियो में बताऊंगी तो यह भाग्वत ने लिखा समझ लेजिए कि 1 आया, 7 आया, 8 आया, spiritual के साथ command लेके knowledge के साथ आया, तो यह कर ऐसे देखे तो बहुत है अच्छा नमबर है, तो next चलते हैं 26 के तरब, यह harassment देगा, क्यों देगा मैं बताती हूँ, टो के साथ 6 का अच्छा कमीने सा नहीं, 2, 6 अपने आपने दोनो OIN का नमबर है, लेकिन यह तीनो के तीन OIN का नमबर है, लेकिन 26 के साथ 8 का अच्छा नमबर नहीं है क्यों नहीं है मैं आपको कही थी कि 2, 4, 6, 8 में 8 थोड़ा अलग है 1, 3, 5, 7, 9 में 9 थोड़ा अलग है तो अगर कुछ नंबर 9 बन रहा है 6 से तो अच्छा है कि क्यों पूजिट ले लिजी 9 से बना हुआ 6 अच्छा हो सकता है लेकिन 2 और 6 से बना हुआ 8 अच्छा नहीं है इसका रीजन क्या है अभी देखिए 8 एक संघस का नंबर है वो संघस ढूण रहा है 2 एक बहुत जुका हुआ नंबर है 2 समझ नहीं पाता है 8 को आपका मन अंदर का सोल कहेगा कि लचछरी करू प्यार करू तो ऐसे में 8 के साथ यह जमता नहीं है 26 कैस में क्या होथा है 2 एक जुका क्या नंबर है 2 सबventर प्यार के साथ रहते हैं प्यार दोंदेरे पिता से दोंदे, माता से दोंदे, भाई वेज से दोंदे हैं और फ्रेंड से डूंदे हैं, लेकिन उनको नहीं मिलना है, क्योंकि 26-8 लास्ट वा आपको भाग्या कईट आ रहा है, तो आपको भाग्या कईट कह रहा है, सब में कमी, प्यार में भी कमी आएगी, तो आप क्यूं डूंदते हैं, अगर आप यह सोचना ला, अगर मेरे पास ह होता कुछ अच्छा ना बत तो सा बात है मेरे पास अगर नहीं है तो क्यों आप भीक माग रहे हैं तो एसे में छोड़ दीजे वो रिस्टे को छोड़ दीजे जहां पर आपको नहीं मेल रहा है कुछ है वो इग्नोर कीजी दूर डिस्टेंस मेंटेन कीजी यह नमबर अकेला स्लाइट के लिए मन कहता है और आपको यहां पर मैं पहले भी कह चुके हूं कि जो नमबर दो से जो भाग्याग बना है आपका कमी आपका फिल्योर वही दो नमबर से ही आएगा यह सोचना आपको 6 का नेगेटिव पांट है कि वो लगजरी पे रहता है खाली पैसा खर्च करते हैं तो आपको बही केस में ही स्टॉप हो जाना चाहिए जो 8 से जो 26 से बना हुआ 8 तो अभी नेक्स्ट चलते हैं हम 35 35 अपने आपके एक अच्छा नमबर है अगर मैं 17 की बाद तो उसके बाद यह 35 एक अच्छा नमबर है क्यूंकि 358 तीन बहुत अच्छा नमबर है 3 एक्सट नमबर है 5 पे एनर्जटिक बालांस का नमबर है और भाग्या के एट तो आप देख चुके हैं तो इसमें क्या प्रोब्लेम है आता है 3 अटाच है वो फास्ट पार्ट अब लाइफ के आपको एक्सट नमबर है 5 आया नेक्स्ट पी 5 का नेगेटिव पॉइंट क्य क्या होता है हम अपोचिट सेक्स के तरफ जुकाब हो जाते हैं उसके लिए हम अपना टाइम ओइस्ट करते हैं उसके लिए हम अपना बिजनेस हो अपना कुछ काम में फोकुस नहीं कर पाते हैं लेकिन आपके लाइफ में लिखा ही नहीं है कि आपको बोही कहां पे भी प् फल्स रह जाता है कि वो जब अपना बड़ी होट होने लगता है हमी क्या करता है इंब्लान्स कर देता है तो वही टायम को आपको क्या करना चाहिए एनरची को एक रिखुलेट करके आपको वही एनरची अच्छा काम में लगाना चाहिए और भाग्या के इटकों में क्या कही थी आप भी जो काम करेंगे वो 20 years के बाद आपको फल देखा आप सोच रहे हैं कि भाग्या के इटका और एक peculiar में बता दू आपको वीडियो देखने के बाद मुझे बता ना कि वो सही है या गलत कि लोगों को क्या होता है कुछ कर्म करते ही आज अगर छोटा मोटा चोरी करती है दूसरे नंबर को क्या मिलेगा बोश टोर होके रहेगा उनको दूसरे जन्म में मिलेगा या कुछ मिलेगा लेकिन और फोर का क्या होता है आज करेंगे तो 40 years के बाद उनको बुढ़ा पेबे चोटा मुठ्या कुछ काम कर दे होगे गलत काम तो उनको हो यह, अगर अच्छा काम भी उनको मिलेगा तो यह से में मैं कहना चाहती हूँ, तो यह रहा 35 का, कि 35 लोग को भाग्यां के 8 बाले, 2 काम के लिए failure होते हैं एक है, ठीक ठंग से काम नहीं करते, यानि कि knowledge के साथ काम नहीं करते, या लेची होके रहते हैं यानि कि परिष्णाओं ज्यादा नहीं करते, दूसरी बात क्या होता है, कि यह लोग किसे दूसरे के फीछे भागते हैं मिरेज है, मिरेज क्या होता है आपका मालूमी कि वह जो डेजर रहता है वह आपपानी के सोर्स के लिए पीछे भागते रहते हैं, लेकिन आपको नहीं मिलता है तो जो लोग भी भागयां के साथ जन्म होएं अगर वह कुछ आपके पानी के लिए पीछे Бागयें पिता आपके उपर दुखी है आप एसा भी कुछ भी आपके हाथों से एसा ही कर्म हो जाएगा जो बहुत दुखी हो जाएगे तो आप किसी को भी, आपके ससुराल वाले को लड़की है तो ससुराल वाले को अगर लड़का होगा तो पिता माता को कभी भी खुश नहीं कर पाएगा तो इससे बेटर है कि इस टाइम के उपर छोड़ दीजे बोश्दारेगा अब यहाते हैं हम फोटी फोर के जरब 35 आप फोटी फोर में किया एकी डीफ्रेंट से देखें यहाँ पर डबल फोर से बना हुआ है पहले से एट है कि दिले देगा, difficulty ज़ेगा, सब struggle लाई देगा, फीर से डबल फोर आया यहां पर क्या है इसका negative point 4 का क्या है selfishness अगर आप एसा कुछ अपने खुद के बारे में सोच के selfish होके कुछ एसा decision ले लिए जो आपके family के लिए support नहीं हो रहा है आगे जाके बोही आपको difficulty में डाले गाए तो double 4 के लिए मैं एसा ही काम कहना चाती हूँ कि आप कुछ एसा काम कीजिए method and system पे चलिए आपके चारो तरग क्योंकि money का problem monetary problem आ सकता है क्योंकि 4 का negative 4 अगर लोशोगुर्ण पे wealth को दिखाता है वो कभी कभी opposite यानि कि गरीबी क्यों भी दिखाता है तो अगर आप method and system पे न नहीं समझता कि अंधों के जैसे उनके पीछे भागना नहीं कि उनका बात के पीछे नहीं भागना आपको एक काम करने के अगर कर रहे हैं तो बार बार उसको सोचके उसके बात कीजिए लेकिन 35 में मैं आपको कह दो कि 35 में किसी की बात नहीं सुनना फुट्टी फोर में क् आपको किसी से ले रहें हैं आर्ड रहे ? तो उसको दो बार चार बार सोचके हां ठीक है यह आरौंग है ... यह सोच के आप कीजी लेकिन 35 में आप खुद सोच लेजिए आपको 3 मिला है ... 5 मिला है ... यह तिनों से आपको क्या अच्छा नंबर मिल सकता है तो मैं यही कहना चाहते हूं, आप जो भी decisions लेगी सोचके, सभी के लिए वो आप खुद के लिए अच्छा होगा, दूसरे के लिए अच्छा होगा, यह तो overall हो गया